हेलो दोस्तों, स्वागत है BHAKAT COMMUNICATION के एक और नए वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं SSC means staff selection commission की ओर से ना दोस्तों जीडी भर्ती 2025 के लिए जो है ऑनलाइन आवेदन चल रहे हैं। तो दोस्तों आप भी अगर फॉर्म को फिलअप कर रहे हो ना और आप जो है अपलोड फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर वाले सेक्शन पे आके अटक गए हैं, ठीक है, तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप जो है अपने मोबाइल के माध्यम से लाइव फोटो कैप्चर कैसे करेंगे एंड सिग्नेचर को किस प्रकार रिसाइज करेंगे एंड अपलोड करेंगे, ठीक है। इस वीडियो में मैं आप लोगों को specially photo and signature upload करके बताने वाला हूं। तो दोस्तों आप जो है फॉर्म को इतना दूर भर लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद जो है आप जो है अपने मोबाइल का यूज करेंगे। तो चलिए मोबाइल के स्क्रीन पे चलते हैं और वहीं पे दोस्तों बाकी का जो काम है बता देते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको जो है ना प्ले स्टोर पे आना होगा और प्ले स्टोर पे दोस्तों माई एसएससी ऐप को इंस्टॉल करना होगा, ठीक है। तो आप अगर सर्च भी करते हैं माई एसएससी तो ये जो ऐप है आपको देखने को मिल जाएगा। तो आपको जो है यहाँ पे इंस्टॉल कर लेना होंगे। इंस्टॉल करने के बाद दोस्तों इसको जो है आपको ओपन करना होगा, ठीक है। तो आप दोस्तों कुछ देर वेट कीजिए, आपके नेट स्पीड के ऊपर डिपेंड रहेगा कि आपका जो एप्लीकेशन है कितना देरी पे ये इंस्टॉल हो जाएगा, ठीक है। तो इंस्टॉल होने तक हम लोग वेट करते हैं, फिर ओपन कर देते हैं। इसके बाद दोस्तों आपका जो एसएससी का रजिस्ट्रेशन नंबर रहेगा ना और जो पासवर्ड रहता है उसको आप फिलअप करके कैप्चा फिलअप करके जो है लॉगिन पे क्लिक करेंगे। अभी दोस्तों आपको जो है रिजेक्ट एंड एक्सेप्ट का ऑप्शन दिखेगा, आप एक्सेप्ट पे क्लिक करेंगे, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आप कुछ देर वेट करेंगे ना, आपको जो है कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखेगा। आप सबसे ऊपर में देख सकते हैं कांस्टेबल जीडी का ऑप्शन आ चुका है, ठीक है। तो अभी दोस्तों कैप्चर का एक ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक करेंगे तो आपको दोस्तों कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखेगा। आप ठीक से कैमरा का ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, आई एक्सेप्ट पे क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों कैमरा का जितने भी अलाउ है वो मांगे जाते हैं उसको आप दे देंगे, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आप जो है ना इस प्रकार से कैमरे को रखेंगे और लाइव फोटो को कैप्चर करेंगे। इसके बाद आप देख सकते हैं दोस्तों photo upload सक्सेसफुली का ऑप्शन आ चुका है। अपलोड पे क्लिक करेंगे, photograph uploaded successfully continue in website, ठीक है। आप रिटर्न पे क्लिक करेंगे, आप देख सकते हैं कि आपका जो कांस्टेबल जीडी है उसमें photo upload हो चुका है। अभी चलिए दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और कंप्यूटर स्क्रीन पे आपको ले चलते हैं कि वहाँ पे क्या हरकत हुआ होगा। अभी आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे जो है फोटो अभी तक नहीं आया है। तो आप क्या करेंगे दोस्तों, ये जो गो बैक का एक ऑप्शन है, गो बैक पे क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों आप ये जो सेव एंड नेक्स्ट का ऑप्शन है ना, इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही दोस्तों आप ओके पे क्लिक करेंगे ना, आप देखेंगे दोस्तों आपका जो है फोटो यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। अभी दोस्तों आपको यहाँ पे जो है सिग्नेचर अपलोड करना होगा। सिग्नेचर को रिसाइज करने के लिए दोस्तों आप जो है ना गूगल पे लिखेंगे इमेज रिसाइजर, तो आपको दोस्तों सबसे पहले जो है एक वेबसाइट का लिंक मिलेगा, आप देख सकते हैं इमेज रिसाइजर डॉट कॉम, तो आप इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों सिलेक्ट इमेज, मतलब इसमें दोस्तों आप जो है ना अपना सिग्नेचर को अपलोड करेंगे।
देखिए दोस्तों, जैसे ही आप सिग्नेचर को अपलोड करेंगे ना तो कुछ इस प्रकार का आपको जो है ऑप्शन दिखेगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं by dimension and as percentage आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आपको विथ एंड हाइट यहाँ पे पी का लिखा हुआ है, तो इसमें बहुत सारे फॉर्मेट है, तो आपको फिर से वेबसाइट पे आना होगा। आप यहाँ पे देखेंगे जो यहाँ पे सेंटीमीटर में मांगा जा रहा है, तो इसको आप जो है सेंटीमीटर कर देंगे, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे देखेंगे विथ कितने मांगा गया है और हाइट कितने मांगा गया है। तो विथ दोस्तों 6.0 मांगा गया है और हाइट आपका जो है 2.0 मांगा गया है, ठीक है। तो आपका जो भी मांगा गया है उसके हिसाब से आप यहाँ पे बैठा लेंगे, ठीक है। इसके बाद दोस्तों नीचे आएंगे, ये जो लॉक एस्पेक्ट रेशियो है दोस्तों इसको हटा देंगे, बैकग्राउंड फील को भी हटा देंगे, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे जो है ना टारगेट साइज देना होगा, मतलब दोस्तों आपका जो इमेज है वो किस साइज में आप बनाना चाहते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं 10 के बी से लेके 20 के बी तक आप लोगों के यहाँ पे मांग गया है, तो मैं यहाँ पे 15 के बी रख सकता हूँ, ठीक है। इसके बाद दोस्तों ओरिजिनल पे आप क्लिक करेंगे, जेपीजी पे क्लिक करेंगे, रिसाइज इमेज पे क्लिक करेंगे, ठीक है। इसके बाद दोस्तों कुछ देर यहाँ पे प्रोसेसिंग लेगा और डाउनलोड इमेज का ऑप्शन दे देगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका सिग्नेचर जो है रिसाइज होके आ गया है। तो अभी यहाँ पे जाएंगे और देखेंगे कि मेरा जो सिग्नेचर है वो रिसाइज हुआ या नहीं हुआ है, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखेंगे सिग्नेचर भी आ चुका है, ठीक है। अभी सेवन नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों photograph and signature save successful हो चुका है। मतलब इस वीडियो में मैं आप लोगों को बता दिया हूँ कि आप जो है लाइव फोटो कैप्चर मोबाइल के माध्यम से कैसे कर पाएंगे और दोस्तों किस प्रकार से सिग्नेचर को रिसाइज करेंगे, अपलोड कैसे करेंगे, मैं कंप्लीट इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में दे दिया हूँ, ठीक है। तो अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे दोस्तों तो लाइक कीजिएगा, दोस्तों को शेयर कीजिएगा, चैनल पर नहीं होंगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you for watching. जय हिंद।